वृषभ राशि के वित्त मंत्री जो बनते हैं बुध, यही बुध वक्री अवस्था में आ रहे हैं और इसी समय पर अर्थात 5 अगस्त से लेकर के पूरे के पूरे 23 अगस्त तक कुछ महत्वपूर्ण निर्णय भी आपको दिला जाएंगे। कौन सा वो समय होगा जिस टाइम पर ये बुध आपके लिए बहुत अनुकूल होगा, किस टाइम पर आपको सतर्क रहने की आवश्यकता है पैसों को लेकर के, इस बात को हम जानेंगे। ये आपके योग कारक हैं, एक ऐसे ग्रह हैं जिनके पास ऐसा साम्राज्य है, ये बुद्धिमत्ता के स्वामी होते हैं। यही वो बुध है जिनका व्यापार में इनका आधिपत्य होता है, हमारी वाणी पर इनका आधिपत्य होता है। एक ऐसे ग्रह हैं जो छोटे चलने वाले ग्रह हैं, छोटे ग्रह माने जाते हैं बुध को, लेकिन जहां पर तलवार काम नहीं आती वहां पर एक सुई ही काम आती है। बहुत बड़े-बड़े ग्रहों को आपने देख लिया, शनि, राहु, केतु, देवगुरु बृहस्पति को देख लिया, यदि काम वहां से निकल के सामने नहीं आ रहा है तो एक बार आजमाइए इस बुध देव को। होने को तो ये छोटा ग्रह है, लेकिन इतना महत्वपूर्ण है कि इनका संबंध हमारे माइंड से होता है, हमारे डिसीजन से होता है। एक बार यदि कोई छोटा सा डिसीजन हमारा गलत हो जाए तो समझिए जरा कितना ज़्यादा हमें उसका नुकसान उठाना पड़ता है। और इसी बात को समझते हुए आज बुध के इस श्रृंखला को समझते हैं, जहां पर ये चार-चार डेट हमने निर्धारित किए हैं। ये पहला, दूसरा, तीसरा, चौथा, जिसके दरमियान आप जान पाएंगे कौन से तारीख में कौन सी घटनाएं घटित होंगी इस बुध के द्वारा। समझते हैं, आपके अपने ठीक वृषभ राशि से चतुर्थ भाव पर बुध का गोचर चल रहा था और जैसे ही एक डेट आता है 5 अगस्त, ये बुध वक्री हो जाते हैं। अब कोई ग्रह वक्री हो गया अर्थात उनके अंदर चेष्टा बल की वृद्धि हो गई, मतलब हमें भी चेष्टा लगाने की आवश्यकता रहेगी। तो कहाँ रहेगी? चतुर्थ भाव। चतुर्थ भाव का है कि भाई आपके प्रॉपर्टी संबंधित काम का है। तो यदि प्रॉपर्टी संबंधित कोई भी काम को लेकर के हमसे कुछ गलतियां हो गई हैं या फिर कुछ हम प्लानिंग बना रहे हैं तो वहां हमको ज़्यादा समझने की आवश्यकता है, सोचने की आवश्यकता है, ध्यान लगाने की आवश्यकता रहेगी। चतुर्थ भाव पर बुध है। यदि आप एजुकेशन में हैं, एजुकेशन फील्ड में हैं, तो दोनों ही परिप्रेक्ष्य से देखा जाए तो बुध चतुर्थ भाव पर आकर के आपकी चेष्टा बल की वृद्धि कर रहा है। भाई वहां देखना है क्या मुझ में कमी रह गई है, मेरे शिक्षा में क्या कमी रह गई है। ठीक चतुर्थ भाव आपकी माता जी का है। इस समय पर माता जी की तरफ आपकी चेष्टा होनी चाहिए, उनके स्वास्थ्य के, उनके रहन सहन, उनके खान पान आदि इत्यादि। यदि माता जी जीवित नहीं हैं तो माता तुल्य जो महिलाएं हैं उनका सम्मान करना इस बुध को नियंत्रित करता है। चतुर्थ भाव पर यह बुध रहेंगे, वक्री अवस्था में रहेंगे। लेकिन अब अगला डेट जैसे ही आता है एक नई घटना घटित होती है।
वो डेट होता है 22 अगस्त से लेकर के ठीक 28 अगस्त तक का एक हफ्ते का समय होगा, जिस दरमियान यही बुध एक घर पीछे चले जाएंगे, अर्थात ये स्वयं तीसरे घर पर इनका प्रभाव चले जाएगा। गोचर में वो चतुर्थ भाव पर है, एक घर पीछे ही उनका मूवमेंट हो जाएगा। अब तीसरे घर के प्रतिफल में जब वो पहुंचते हैं तो एक प्रभाव अपना धन भाव पर भी डालेंगे। क्यों डालेंगे? क्योंकि ग्रह जब वक्री अवस्था पर आते हैं तो एक भाव पीछे का भी परिणाम देते हैं, और बुध वृषभ राशि के दूसरे घर के मालिक वैसे भी बनते हैं। ये बुध की अपनी स्वयं की राशि है और इस कारण से आर्थिक दृष्टिकोण से एक महत्वपूर्ण डेट निकल के सामने आता है और वो होगा 22 अगस्त से 28 अगस्त, जब ये कर्क में रहेंगे और वक्री अवस्था में रहेंगे। तो इस एक हफ्ते में कोई महत्वपूर्ण कार्य आपके निर्धारित होंगे, खास करके पैसों से जुड़े हुए कार्य। इन एक हफ्तों में द्वितीय भाव पर बुध का पूरा पूरा प्रभाव होगा, इसलिए कौटुंबिक जीवन को लेकर के यदि मन में अशांति या कोई कौटुंबिक कार्य, कोई उत्तरदायित्व आपको मिला है अपने परिवार का, उस काम को आप कर पाते हैं। पैसों से जुड़ा हुआ कोई डिसीजन लेना है, वो डिसीजन आप ले पाते हैं। कहीं पैसा चला गया है, फंस गया है, क्योंकि ऑलरेडी बुध इस भाव को छोड़ करके क्रॉस किए हैं, मतलब वक्री हो रहे हैं, इसका मतलब फिर से आपको उसी हाउस का कोई रिजल्ट आपको देंगे। तो इस कारण से कोई पैसा फंसा हुआ है, हो सकता है एक हफ्ते के बीच में कोई पॉजिटिव वहां से कोई सूचना आपको देखने को मिल सकती है। अब जैसे ही एक डेट आता है 28 अगस्त से 4 सितंबर तक का समय, तो अब समझिएगा 28 अगस्त से 4 सितंबर कैसे जाएगा, तो इसी समय पर स्वयं बुध देव डायरेक्ट हो जाएंगे, मतलब मार्गी हो जाएंगे। कहां पर? तो कर्क राशि में, जो कि वृषभ राशि से ठीक चतुर्थ राशि मानी गई है। अब जब यहां पर ये डायरेक्ट होंगे तो इनका एक संबंध होगा सीधे शनि के द्वारा। आपको ज्ञात होगा कि शनिदेव ऑलरेडी अभी वक्री अवस्था में चल रहे हैं और इस हिसाब से शनिदेव अभी वक्रत्व अवस्था में ठीक आपके दसम भाव पर हैं। शनि पर बुध की दृष्टि और बुध पर शनि की दृष्टि यहां पर मौजूद रहेगी। बुध आपका व्यापार है तो शनि आपका कैरियर है। व्यापारिक लोगों के लिए एक बहुत अच्छा संबंध यहाँ पर देखने को मिलेगा। यदि आप जॉब करते हैं, नौकरी करते हैं, तो भी यहाँ पर शनि दसम भाव तो भाई हमारा कैरियर है ना, कैरियर ही डिसाइड करेगा कि मैं व्यापार या नौकरी किस फील्ड में सफलता होऊंगा, कि मैं क्या करूंगा। तो यहाँ पर दोनों ही ग्रहों का जब संबंध बनता है तो हम एक नए कार्य क्षेत्र में एक नई जागृति की प्राप्ति हो सकती है। चतुर्थ भाव यहाँ पर रिलेशन बना रहा है, तो चतुर्थ भाव आपके घर का स्थान है। हो सकता है इस टाइम पर आप अपने घर के आसपास अपना जॉब चाहते हैं, नौकरी चाहते हैं, वो इवेंट यहाँ पूरा हो सकता है। अब जैसे ही एक अगला डेट आता है, हाँ, कि वो तारीख होगा 4 सितंबर से 23 सितंबर, जिस समय पर बुध फिर से स्वयं की राशि पर उपस्थित हो जाएंगे। मतलब अभी तक कर्क में थे, जो भाग्य के लिए अच्छा हो गया क्योंकि भाग्य भाव पर इनकी दृष्टि पड़ रही थी। अब स्वयं की अपनी राशि पर आएंगे, जहां पर ये हैं वहां पर डायरेक्ट हो जाएंगे। हमने बताया कि दसम भाव से इनका रिलेशन बनाएगा, जो कि कैरियर के लिए बहुत अच्छा हो गया। लेकिन अभी भी हमारा मन असमंजस की स्थिति में है, क्योंकि ये पंचम भाव से बारहवें घर पर है। कोई ग्रह जब अपने घर से बारहवें घर पर होता है मतलब वो दूर होता है। तो पंचम भाव पर यह इनकी मूल त्रिकोण राशि है, वृषभ राशि के पंचम भाव जहां पर छह नंबर लिखा है, लेकिन अभी भी ये इनसे दूर है, तो संतान से दूरी हो सकती है। हमारे किसी डिसीजन में हमको फिर से प्रयास करने की आवश्यकता हो सकती है। शेयर मार्केट में इस समय पर ध्यान देने की आवश्यकता रहेगी। अब इसका शुभ कनेक्शन कब बैठेगा, कब ऐसा समय आएगा कि ये बुध हमको हंड्रेड परसेंट अच्छा रिजल्ट देंगे, तो ध्यान रखिएगा वो समय होगा तेईस सितंबर से लेकर के पूरे के पूरे दस अक्टूबर का समय, क्योंकि उस समय पर बुध एक घर आगे प्रविष्ट हो जाएंगे, अपने स्वयं के राशि पर उपस्थित हो जाएंगे। यहाँ पर बुध को उच्च का माना गया है, भाई वो प्रॉपर उस घर पर आ गए जो उनके मन के मुताबिक वो स्थान हो गया। तो वहां पर आप समझ सकते हैं कि बहुत बड़े-बड़े कार्य वहां पर सिद्ध हो सकते हैं। जैसे कि आपके धन के स्वामी हैं तो आर्थिक दृष्टिकोण से मजबूत हो जाएंगे, कोई कौटुंबिक वातावरण कोई अच्छा बनेगा, कैरियर को लेकर के अच्छा कोई अच्छा कार्य सिद्ध होगा, इनकम भाव पर इनकी दृष्टि होगी तो इनकम प्राप्ति के लिए अच्छा समय हो गया। ओवरऑल देखा जाए तो ये बुध का वक्री अवस्था पर होना आना, मार्गी अवस्था पर आना वृषभ राशि के लिए खराब नहीं होगा। कारण इसका ये है क्योंकि आपके ये योग कारक बनते हैं, द्वितीय और पंचम के ये स्वामी बनते हैं। उपाय क्या करना है? सबसे अच्छा बुध के लिए जो उपाय माना गया है वो है जीरा। जीरा वो आप सब जानते हैं कि हम सब्जी जब बनाते हैं तड़का लगाने के लिए इस जीरे का उपयोग किया जाता है। इसका संबंध इसी बुध से है। तो आपके तो योग कारक हैं, सब्जी में उसका प्रयोग कर सकते हैं। कुछ जीरे अपने हरे कपड़े में बांधकर अपने सिरहाने पे ले जाकर आप रख सकते हैं रात के निद्रा के समय, सोते समय। और जब ये गोचर समाप्त हो जाए, मतलब 10 अक्टूबर के बाद उस पोटली वाले जीरे को आप किसी जल में प्रवाहित कर दीजिए। निश्चय मानिए व्यापार के कारक हैं, कर्म क्षेत्र पर इनका प्रभाव चल रहा है, कार्य क्षेत्र में जागृति भी आ जाएगी, कौटुंबिक जीवन भी यहाँ इस बुध के माध्यम से बहुत अनुकूल निकल करके सामने आएगा। उम्मीद है आप सबने इसे समझा, आप सबने इसे जाना है। यदि आपने इसे समझा है, आपने जाना है, मेरे समझाने का प्रयास यदि आपको सार्थक लगा हो, मेरे समझाने का तरीका यदि आपको सार्थक लगा हो, तो हर बार की भांति इस बार भी अपना प्यार भरा लाइक और कमेंट करना कभी मत भूलिएगा। और हाँ, यदि अभी तक आपने चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है, सब्सक्राइब जरूर कीजिएगा। पुनः एक बार फिर आप सभी का दिवस बहुत मंगलमय हो, इन्हीं शुभकामनाओं के साथ जय श्री राम।